WordPress में प्रोडक्ट वगैरह तो अच्छे से दिखा दिया, लेकिन उसमें आप कूपन कोड को कैसे इंप्लीमेंट करोगे? ऐड करने से पहले आप ये जान लीजिए कि कूपन कोड होता क्या है। तो कूपन कोड या अल्फा न्यूमेरिक कोड एक तरीका है जिससे आपको किसी भी प्रोडक्ट की परचेज पर कुछ परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। और बड़ी बड़ी कंपनीज जैसे फ्लिपकार्ट या अमेजॉन भी इसी कोड का यूज करते हैं अपने लगभग सभी प्रोडक्ट्स में। दूसरे शब्दों में इसको आप डिजिटल बार्गेनिंग भी कह सकते हो। तो इसी को आज हम अपनी साइट में ऐड करेंगे। अब जिस जिसने भी the blog mind को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से उसे सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको WordPress से रिलेटेड ऐसी यूजफुल हैक्स टाइम टाइम पर मिलती रहें। अब चलिए हम सीधे चलते हैं अपने WordPress के डैशबोर्ड में। फिर यहाँ पे आपको मार्केटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर हावर करेंगे तो आपको यहाँ पर कूपन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। फिर सीधे इस पर क्लिक कर दिएगा। तो यहाँ पर मैंने पहले ही दो कूपन कोड बना रखे हैं, तो चाहो आप यहाँ से उसको एडिट भी कर सकते हो और ट्रैश भी कर सकते हो, बट अभी के लिए हमको ऐड कूपन पर क्लिक कर देना है। अब बाकी की सेटिंग आपको यहीं पे करनी पड़ेगी। यहाँ से आप अपने कूपन का नाम डाल सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन डालना है और यहाँ डिस्काउंट टाइप में मैं कुछ चीज़ें ऐड करनी है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले कूपन कोड डालना है। अगर आपको अपना कुछ डालना है तो यहाँ से आप उसको डाल सकते हो। फिलहाल मैं जनरेट कूपन कोड पर क्लिक कर देता हूँ। तो इसने मेरे लिए एक नया कूपन कोड जनरेट कर दिया है। फिर नीचे आपको डिस्क्रिप्शन दिखेगा, यहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन डाल दिएगा। मैं डालता हूँ यहाँ ten percent off on any product, तो ऐसे आप डिस्क्रिप्शन डाल दिएगा। फिर नीचे आपको डिस्काउंट टाइप का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ से आपको परसेंटेज डिस्काउंट को सेलेक्ट ही रखना है, कंपलसरी है ये। इससे आप किसी भी प्रोडक्ट का परसेंटेज में डिस्काउंट दे पाओगे अपने कस्टमर्स को। फिर नीचे ऑप्शन है कूपन अमाउंट। ऊपर हमने पहले ही से परसेंटेज डिस्काउंट सेलेक्ट कर रखा है तो हमें नीचे बस टेन लिख देना है, जितने परसेंट का हमको डिस्काउंट देना है। उसके बाद नीचे देखते हैं तो अलाउ फ्री शिपिंग का ऑप्शन है, इसको भी आप टिक कर दिएगा अपने हिसाब से। मैं कर देता हूँ क्योंकि शिपिंग इससे फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएगी। और फिर नीचे आता है कूपन एक्सपायरी डेट। यहाँ पर आपको अपने कूपन का एक्सपायरी डेट भी सेलेक्ट करना है, कब आप उसको एक्सपायर करना चाहते हो। तो नवंबर 2023 चल रहा है फिलहाल, तो हम चलते हैं फर्स्ट जनवरी 2024, इस टाइम ऑफ पीरियड में हमारा कूपन एक्सपायर हो जाएगा। अब यहाँ से हम पब्लिश पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से हमारा कूपन जो है अपडेट हो चुका है। तो इतना सिंपल प्रोसेस था कूपन कोड बनाने का। अब यहाँ से हम चेक कर लेते हैं कि हमारा कूपन कोड काम कर भी रहा है कि नहीं। तो उसके लिए सबसे पहले अपनी वेबसाइट खोलेंगे, यहाँ से कोई प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं।
फिर यहाँ से हम ऐड टू कार्ट पर क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ चेकआउट का ऑप्शन हो गया है। यहाँ पर आपको दिखेगा अप्लाई कूपन का। तो जो Coupon Code हमने बनाया था एक बार उसको चेक कर लेते हैं। ये है वो Coupon Code, इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर उसको पेस्ट कर देते हैं। Then click on apply coupon. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें एक सौ अट्ठावन रुपये ऑफ मिल चुका है इस स्पेसिफिक प्रोडक्ट पर। तो देखा कितना आसान है किसी भी Coupon Code को क्रिएट करना अपने WordPress वेबसाइट में। तो इसी मेथड का यूज़ करके आप भी अपने वेबसाइट में Coupon Code को ऐड कर सकते हो। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक कर देना, लाइक नहीं करते हो यार तुम लोग, तो जितना हो सके वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दीजिए ताकि दूसरों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी यूजफुल टॉपिक के साथ।